आज जो जिस बैनर पे और जिस पोस्टर पे हम लोग कॉरपोरेशन इलेक्शन जीते, वो हमारा हाईकमांड हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हमारा हाईकमांड का रिस्पेक्ट नहीं मिलता है तो हम लोग भी जिसके साथ जाने के लिए हम भी डिसाइड करने के लिए मुश्किल होती है। मैं एक बहुत गरीबी फैमिली से आया सा हूँ ये पोजीशन में। मेरे माँ बाप कोई एमएलए नहीं थे। मैं पार्टी में चौदह साल से काम कर रहा हूँ। आज मेरा थर्टी फोर उम्र है। मैं पार्टी के लिए मेहनत करूँगा। आज मेरा हाईकमांड मेरा बैकबोन है और हमारे पार्टी का एक सिद्धांत है, सेकुलर पार्टी, सेकुलर माइंड हम लोग बनाए और हमारे पास जात पात कोई हमारे दिल में भी नहीं, हमारे माइंड में भी नहीं है। आवाम के बीच जाऊँगा, पार्टी के लिए खिदमत करूँगा। आने वाले दिनों में भले मेरे सामने कोई भी कैंडिडेट रहने दो, मैं उनके सामने ठहर के मैं इलेक्शन लड़ूंगा अगर मेरे को हाईकमांड अगर मौका देती तो। आने वाले दिनों में एक साल में इलेक्शन है, इलेक्शन को देखते हुए हम लोग फैसला लेंगे। देखो gulbarga में तो इतिहासी तारीख है, जो कॉन्ट्रैक्टर है आज यहाँ पे हुकूमत, यहाँ के एमएलए जो भी है, उनके साथीदार, उनके कॉरपोरेटर्स, उनके एक्स मेयर्स जो भी लोग हैं, वो लोग यहाँ पे गुत्तेदारी कर रहे हैं, आवाम के बीच जाके काम कर रहे हैं। हम लोगों का हमारा डिमांड यही था, क्वालिटी काम चाहिए, वो लोग क्वालिटी हमको चेंज करके काम दिए हैं बोल के मैं बोलना चाहता हूँ। ये पॉलिटिकली ये कॉन्ट्रैक्टर्स बोल सकते हैं। आज जो वार्ड 16 में जो मैं खिदमत कर रहा हूँ, मेरे माँ वहाँ पे कॉरपोरेटर है, वही खिदमत वो साउथ में रहेगा।
This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Hospital, KBN University, Surat Khazana, Shine Group of Institutions, Chulbu Furniture, and by SR Continental Hotel. Hello everybody, this is Tahir Abbas और आप सब देख रहे हैं gohash dot in. आज हम gohash स्टूडियो में हैं and giving me time is the young and dynamic social leader यहाँ पर मौजूद है, JDS के सीनियर लीडर यहाँ पर मौजूद हैं और श्रीमती विजय लक्ष्मी जी जो कि वार्ड नंबर 16 के कॉरपोरेटर हैं, उनके बेटे KRISHNA REDDY जी हमारे साथ मौजूद हैं। Thank you so much KRISHNA ji for giving your valuable time. जैसे कि आप सब जानते हैं, स्टूडियो के अंदर हम काफ़ी सारे, अ, जो यहाँ के जो लोकल लीडर्स होते हैं, सेलिब्रिटीज़ होते हैं, हमको इनवाइट करते हैं और मुद्दों पे बात करते हैं कि क्या मामला चल रहा है। तो we have a very interesting topic जहाँ पर हम बात कर रहे हैं कॉरपोरेशन के बारे में, kalaburagi महानगर पालिका के इलेक्शंस के बारे में बात करेंगे, मेयर के इलेक्शंस के बात, बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ जो कोर्ट का नया ऑर्डर आया है उसका क्या मतलब निकल रहा है, उसका क्या निर्णय है, उस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ जो सबसे अहम बात है वो है ओवरऑल डेवलपमेंट की, विदाउट जो बॉडी है कॉरपोरेशन की, उसके बगैर corporate कॉरपोरेटर्स को कितना डिफिकल्ट हो रहा है ये सब मैनेज करने के लिए। KRISHNA ji, welcome to gohash studio. सबसे पहले मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेशन देना चाहूँगा, you have जो है you been working very actively in the ward ward number 16। तो कॉरपोरेशन के जो फिलहाल का जो रूल्स आ चुके हैं कि कॉरपोरेशन की बॉडी बगैर फॉर्म हुए कि कॉरपोरेटर्स को कितना डिफिकल्ट होता है ये सब मैनेज करने के लिए।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नमस्कार।
आज gulbarga ए के कॉरपोरेशन को लेके लगभग साढ़े तीन चार साल से मेयर नहीं बना है कॉरपोरेशन में, और कॉरपोरेशन इलेक्शन होके आज को चार से पाँच महीने हो चुके रहे। और आने वाले दिनों में डेवलपमेंट के लिए अगर हम लोग कुछ बड़ा डेवलपमेंट रहा वार्ड में, without body, without mayor, without deputy mayor हम लोग करने के लिए दिक्कत हो रहा है।
ओके।
तो आज कॉरपोरेटर इलेक्शन भी लास्ट टाइम बहुत सालों से लेट हो चुका है और कॉरपोरेशन जो हुकूमत है, आज कॉरपोरेशन के ऑफिसरों के हाथ में हुकूमत दिए है।
हम्म। हम्म।
आज वो लोग हुकूमत में जिस तरह कॉरपोरेशन को लेके चलना, वो कॉरपोरेशन में वर्क हो रहा नहीं।
हम्म। ओके।
तो आज कॉरपोरेटर हमारे gulbarga सिटी में जो पचपन कॉरपोरेटर जो लोग हम जीते हैं, उसमें मेरे वालदा वार्ड नंबर सोलह से जीते हैं।
हम्म।
हम लोगों को कुछ मेजर वार्ड के अंदर अगर कुछ प्रॉब्लम है
हम्म।
तो इमीडिएट हम कॉरपोरेशन के हायर ऑफिसर्स को ऑफिसर्स को, वहाँ के सेनेटरी को, जिसको भी हम बात कर रहे हैं, वो प्रॉपर रिस्पांस नहीं मिल रहा है हम लोगों को।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो आज दिक्कत हो रहा है।
हम्म।
मैं एवरी संडे वार्ड विजिट करता हूँ, चार पाँच घंटे मेरे वार्ड में रहता हूँ।
हम्म। हम्म।
पूरे आवाम के मसले, आवाम के जो प्रॉब्लम्स है वो पूरे मैं नोट करके आने वाले आठ दिन के अंदर वो काम को मैं क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
और हंड्रेड परसेंट तो अभी हो रहा नहीं, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट मैं वो काम के लिए कोशिश करके करा रहा हूँ।
ओके।
आज कई वार्ड्स है, कई वार्ड्स में डेवलपमेंट नहीं हो रहा है और कॉरपोरेशन मेयर बनने के लिए यहाँ पे बीजेपी वाले भी जो है आवाम के साथ, gulbarga ए के सिटीज़न के साथ खेल रहे।
हम्म। हम्म।
सितंबर छः तारीख को जब रिज़ल्ट आया, जब बीजेपी के तेईस कॉरपोरेटर जीते, कांग्रेस के सत्ताईस और जेडीएस के चार और एक इंडिपेंडेंट।
हम्म।
कहीं ना कहीं कॉरपोरेशन हुकूमत करने के लिए जेडीएस का बहुत बड़ा की रोल रहना चाहिए उसमें, किंग मेकर बोल सकते हैं।
किंग मेकर से।
बीजेपी वालों ने उनके छः एमएलसी, एमएलए, एमएलसी और एमपी मिला के और एक इंडिपेंडेंट उनके पास ही ज्वाइन हो चुका है। वो लोग के तीस मेंबर तीस को वो लोग रीच हो गए।
हम्म।
कांग्रेस ट्वेंटी सेवन, राज्यसभा मेंबर और एमएलए मिला के उनतीस को वो लोग पहुँचे, चार जो है जेडीएस।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेयर हुकूमत करने के लिए बत्तीस सीटें जो जिसके पास है वो लोग हुकूमत करने के लिए मेंबर थर्टी टू उनको चाहिए।
हम्म। राइट।
एज़ पर आशीष साहब जो इलेक्शन जो डिक्लेयर नोटिफिकेशन किए थे सिक्सटी थ्री के ऊपर इलेक्शन होना था, बहुत पार्टीज हम लोगों को बात किए, हमारे हाईकमांड को भी बात किए।
हम्म। हम्म।
हाल ही में जो फर्स्ट रिजल्ट आया था तो सिर्फ बात ही हो गए, मगर सीरियस प्लेटफॉर्म पे कोई पार्टी वाले आके हम लोगों से बात नहीं की।
ओके। हम्म ओके।
हमारे लोकल लीडर, हमारे माइनॉरिटी स्टेट प्रेसिडेंट नासिर उस्ताद साहब से भी कई लीडर्स टच में थे और मेरे से भी बीजेपी के, कांग्रेस के लीडर्स मेरे से भी बात कर रहे थे।
हम्म हम्म
हम लोगों का ये कहना था, हाईकमांड हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
ओके।
आज जो जिस बैनर पे और जिस पोस्टर पे हम लोग कॉरपोरेशन इलेक्शन जीते, वो हमारा हाईकमांड हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म राइट।
जब हमारा हाईकमांड का रिस्पेक्ट नहीं मिलता है तो हम लोग भी जिसके साथ जाने के लिए हम भी डिसाइड करने के लिए मुश्किल होती है।
अच्छा ठीक है रेड्डी साहब, थोड़ा मैं आपको ये ऑडियंस को क्लियर ये करना चाह रहा हूँ कि एक तो आपने बताया कि चार सीट तो जेडीएस की आ चुकी थी, कांग्रेस चाहे तो सपोर्ट ले सकती थी, बीजेपी भी आपसे सपोर्ट मांग रही थी और कहीं ना कहीं कुमार स्वामी जी के इस तरह के बयान भी आ रहे थे कि कहीं ना कहीं वो बीजेपी को सपोर्ट करना है, ऐसा भी बात चल रही थी और एक तरफ सेक्युलर भी बात चल रही, तो पब्लिक काफ़ी इस चीज़ को लेकर ये हो रही, तो उसमें उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखो, हम लोगों को अवाम का खिदमत करना था।
राइट।
कांग्रेस के हाईकमांड सिद्धरामैया साहब जी ने कहीं ना कहीं एक तरफ स्टेटमेंट दिए थे, जेडीएस के साथ हम लोगों को कॉरपोरेशन में जाना नहीं।
हम्म अच्छा।
आज डी के शिव कुमार आज पार्टी के प्रेसिडेंट है, इन्हों भी कुमार स्वामी साहब से बात करने के लिए ये लोग भी रेडी नहीं थे।
हम्म हम्म अच्छा।
हाल ही में जब रिजल्ट आया था उस टाइम पे देवेगौड़ा जी से मल्लिकार्जुन खड़गे साहब जी ने बात की है।
हम्म हम्म
मल्लिकार्जुन खड़गे साहब बात करने के बाद बीजेपी से आर अशोक साहब कुमार स्वामी के घर गए, मिले और बीजेपी के चीफ मिनिस्टर भी बात किए।
हम्म हम्म
सिर्फ बात हो गया मगर उसको आगे सीरियसनेस काम नहीं हुआ है।
हम्म हम्म
देखो, अभी हम लोग चार जो किंग मेकर है, हम जिसके भी एक पार्टी के साथ जाना ज़रूरी था, हमको आवाम का खिदमत करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म राइट। सही।
आज जो हम चार जीते हैं तो भी हमको अपने वार्ड में खिदमत करना और gulbarga के सिटीज़न को हम साढ़े तीन चार साल से जो सिटीज़न फेस कर रहे हैं gulbarga का, वो लोगों को बहुत सालों से वो लोग आज कई वार्डों में काम नहीं हो रहे, वो नहीं हो रहे, आ, कई लोगों के डेथ सर्टिफिकेट लेने के लिए, उसके लिए, इसके लिए बहुत मेजर कॉरपोरेशन में मेजर वर्क रुक गया था।
हम्म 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 हम्म
हमको एक ही हम लोग डिसाइड किए थे, आवाम का खिदमत करेंगे, भले हमको पावर मिलता नहीं मिलता वो सेकेंडरी।
हम्म राइट। राइट। लेकिन एक एक और चीज़ जो आ रही है, आप तो बता रहे हैं कि आप जनता की खिदमत करेंगे, ये ओके, इस मैं उस बात से एग्री करता हूँ, लेकिन जो हाल ही में आपने देखा कि बीजेपी ने जो पांच एमएलसीज़ को यहाँ पर पोजीशन देने की कोशिश की और ऑलमोस्ट सेलिब्रेशन शुरू हो गया था शहर के अंदर, उसके बाद कोर्ट का ऑर्डर आ गया, सिंगल बेंच का ऑर्डर आ गया कि that is नल कर दिया गया, उसे उसे डिस्qualify किया गया। उसके बाद एक नया जो मामला आया है कि आपके जो कैटेगरी आती है मेयर के लिए, उस पोजीशन के लिए भी आपको बताया जा रहा है कि you are the right candidate, मतलब माता जी राइट कैंडिडेट रहेंगी, उस बारे में बताइए और वो कोर्ट के ऑर्डर के बारे में बताइए।
देखो, हाल ही में जब हम लोग किंग मेकर बोल के जो मीडिया में पंद्रह दिन जो स्टेट न्यूज़ जब हो गया था, उस टाइम पे हम लोगों का डिमांड था।
एग्जैक्टली राइट हम्म
हमारे लोकल माइनॉरिटी स्टेट प्रेसिडेंट हमारे नासिर उस्ताद साहब का भी ये कहना था, पार्टी में हमारे पास मेयर कैंडिडेट तैयार है श्रीमती विजय लक्ष्मी जी, तो हम लोगों का मेयर का ही डिमांड रहेगा बोल के हम लोगों का कारपोरेटर्सों का भी और नासिर उस्ताद साहब का भी हम लोगों का डिमांड था।
ओके
जो भी पार्टी हमारे मेयर के लिए आगे बढ़ेंगे, हम टर्म और कंडीशंस हमारे जो भी फुलफिल करेंगे, हम लोग उनके साथ बैठ के सोच समझ के हम लोग हुकूमत करने के लिए जाएंगे बोल के हम लोगों का फैसला ये जब बात हुआ था।
हम्म ओके ऐसा नहीं लग रहा कि भाई चार ही सीट हैं और मेयर का डिमांड की जा रही है, मतलब ये ऐसा तो नहीं कि भाई टू मच ज़्यादा डिमांड करो, सामने वाले सत्ताईस सीट जीत रहे हैं, कोई तेईस सीट जीत रहा है और आप चार सीट जीत कर मेयर डिमांड करें, कहीं ना कहीं उनको लगता होगा भाई कि भाई अरे यही मेन क्रीम अगर हम इनको दे देंगे और हम बाजू रह जाएंगे, ऐसा नहीं लगता आपको?
देखो, अगर ऐसा हुकूमत देने में ये लोगों का इज्जत बचता था, अगर हम लोगों को मेयर दिए तो बहुत पार्टीज।
हम्म अच्छा। हम्म
आज जो कानून के खिलाफ, संविधान के खिलाफ ये लोग जो पांच एमएलसी को जो बाहर के लाके जो हुकूमत करने के लिए कॉरपोरेशन में बीजेपी वाले जा रहे थे, ये कहीं ना कहीं इतिहास में तारीख है gulbarga के अंदर।
हम्म हम्म
मैं सोचता हूँ 20-25 साल से जो मैं भी कॉरपोरेशन देख रहा हूँ, फर्स्ट टाइम जिस तरह बीजेपी वालों ने हुकूमत का फ़ायदा उठा रहे हैं।
हम्म इस तरह से हम्म
इसके खिलाफ कांग्रेस वाले कोर्ट को गए, हम लोग भी कोर्ट के चौखट गए।
हम्म
कोर्ट जो हाई कोर्ट जो आज gulbarga के सिटीजन और आवाम के लिए एक बहुत अच्छा मजबूत बीजेपी को अगेंस्ट में जो फैसला दिया था, आज जो फैसले को लेके बीजेपी के कई लीडर्स भी स्टेटमेंट दिए थे, हम जो कोर्ट के फैसले को अटल रहेंगे, कोर्ट जो भी फैसला देता हम वो फैसले पे हम कॉरपोरेशन में हम मेयर बनाएंगे नहीं बनाएंगे, कोर्ट के फैसले पे हम लोग अटल रहेंगे बोल के बीजेपी के लीडर्स लोगों का कहना था।
हम्म
और मेरे को कई बीजेपी के लीडर्स मेरे को बात की है, मैं नाम बोलना नहीं चाहता हूँ।
हम्म हम्म
वो लोग बोले नहीं अभी हम हायर ब्रांच को नहीं जाने वाले हैं, हम JDS के साथ मिलके मेयर बनाएंगे बोल के बीजेपी के लीडरों का कहना था।
हम्म हम्म अच्छा, अगर आप बीजेपी से अगर आप करते हैं तो जो आजकल जो माहौल चल रहा है बीजेपी का जो चल रहा है, एक कम्युनल हार्मोनी जो डिस्टर्ब हो चुकी है स्टेट भर में, तो क्या नहीं लगता कि आपके जो वार्ड के सोलह के जो लोग हैं जहाँ पर माइनॉरिटी जो है ज़्यादा नंबर पे है, उनके भावनाओं को इससे हर्ट होगा या नहीं होगा? या आप ये कहना चाहेंगे भाई देखो भले हम कोई भी पार्टी से कोलैबोरेट करो, आपका काम हो रहा है नहीं हो रहा है, डेवलपमेंट हो रहा है, ये देखना चाहेंगे या सेक्युलर वैल्यूज़ देखेंगे?
देखो, आज का जो माहौल बना है, ये माहौल gulbarga को साढ़े तीन चार साल से जो कॉरपोरेशन में डेवलपमेंट नहीं हुआ है,
हम्म।
हम लोगों का डिसाइड इन फैक्ट बीजेपी के साथ कांग्रेस के साथ जाना बोल के हम लोग आज के डेट में भी डिसाइड नहीं किए।
डिसाइड नहीं है, डेवलपमेंट करना चाह रहे हैं।
बहुत पार्टीज के लीडर्स स्टेटमेंट दे रहे थे, नहीं JDS हमारे साथ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कांग्रेस के भी कई लीडर शरण प्रकाश पाटिल साहब जी ने भी JDS हमारे साथ है, एमएलए मैडम भी बताए नहीं हम सत्ताईस से चार JDS है, उनतीस तीस थर्टी थ्री होते, हम लोग JDS को लेके हम हुकूमत करेंगे बोल के एमएलए मैडम का भी स्टेटमेंट था।
बोल रहे JDS के साथ है बल्कि बोले। हम्म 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 हम्म
चलो अभी देखो, अभी हमको लेके लोग मेयर बनाने के लिए जा रहे हैं, स्टेटमेंट दे रहे हैं, तो खुशी की बात है।
हम्म
अभी हम लोगों को किसको ना किसको हमको सपोर्ट देना ज़रूरी है। अगर हम सपोर्ट नहीं करेंगे तो कॉरपोरेशन में मेजोरिटी प्रूव नहीं कर सकते बहुत पार्टीज।
हम्म राइट।
तो आज जो बीजेपी वालों ने आज जो सेकेंड बेंच जो जाके आज आवाम देख रहा है, gulbarga के अंदर सिटीजन देख रहे हैं, बीजेपी वाले हुकूमत करने के लिए क्या लेवल से ये लोग गिर के जो हुकूमत करने जा रहे हैं, आज बीजेपी के लिए बहुत बड़ा माइनस है।
हम्म हम्म
और हम लोग भी अगर आ, कुछ आगे आने वाले दिनों में कुछ भी अगर हम फैसला लेंगे तो हमारे लिए भी दिल गवाह नहीं करेगा। और आज आवाम परेशान है, आवाम के लिए हम लोगों को खिदमत करना है, तो आवाम के लिए खिदमत करना है।
हम्म
और खिदमत के लिए आने वाले दिनों में आज अपोजिशन में बैठना अगर पड़ा तो हम लोगों को हम अपोजिशन में बैठेंगे इंशाल्लाह। और ये पांच लोगों को ये लोग ऐड करने के लिए फिर चौदह तारीख को हेयरिंग दिए, हेयरिंग पे डेट पे गए। कोर्ट को हम भी रेस्पेक्ट करते हैं, जो चौदह तारीख के डेट दिए संविधान को, कोर्ट को हम लोग भी रेस्पेक्ट करते हुए चौदह तारीख तक इंशाल्लाह वेट करेंगे।
हम्म ओके।
उसके बाद में कोर्ट हमारे फेवर, आवाम के फेवर, gulbarga के सिटीजन के फेवर फैसला देता है बोल के हम लोगों को भी एक उम्मीद है।
राइट, यानी कि एक दो स्टेप्स नज़र आ रहे हैं मुझे। एक तो हाई कोर्ट का फैसला जो फोर्टीन को आएगा, शायद उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे, फिर एक अगर एक महीना दो महीने ढकलते ढकलते जाएंगे तो ऑलमोस्ट सात महीने फिर असेंबली इलेक्शन जाएगा। क्या लगता है आपको कि मेयर का इलेक्शन असेंबली इलेक्शन के बाद होगा या उससे पहले होगा, या ये स्ट्रैटेजी क्या रहेगी? एक चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपके फेवर में आता है, यानी कोर्ट ये चाह रही है कि जो पिछला जो रूल था उसे फॉलो किया, तो कहीं ना कहीं आपको डिसीजन लेना होगा, या कांग्रेस या बीजेपी, तो क्या कहेंगे आप इस बारे में?
चौदह तारीख को अगर हम लोगों के फेवर में अगर जजमेंट आएगा, उस टाइम पे हमारे हाईकमांड और हमारे लोकल लीडर, हमारे स्टेट लीडर, हम लोग बैठ के ये जिसके साथ हम साथ दे के मेयर बनाना है हम लोग फैसला करेंगे।
ये हो
और आवाम को देखते हुए, सेकुलर को देखते हुए और आने वाले दिनों में खिदमत करने का देखते हुए, आने वाले दिनों में एक साल में इलेक्शन है, इलेक्शन को देखते हुए हम लोग फैसला लेंगे।
गया। राइट। अगर ये फिर सुप्रीम कोर्ट जाते हैं तो अंदाज़ा फिर कितना टाइम लगता है डिले करने के लिए?
सुप्रीम कोर्ट अगर ये लोग गए
हम्म
चौदह तारीख के बाद में मैं इंशाल्लाह मैं आपको और एक बयान दूंगा।
अच्छा।
अगर सुप्रीम कोर्ट आ, कोर्ट अगर उनके फेवर में अगर ऑर्डर देगा तो आ, कोर्ट को तो हम रेस्पेक्ट करना ज़रूरी है।
हाँ। ओके। ओके हाँ।
आ, कोर्ट के ख़िलाफ़ तो हम लोग बात नहीं करेंगे।
सही।
आ, अगर ये लोग हमारे फेवर में अगर आने के बाद अगर ये लोग सुप्रीम कोर्ट का अगर दरवाज़ा कटखटाते तो उसके लिए भी हम लोग आपको एक बयान देंगे। चौदह तारीख के बाद में मैं इंशाल्लाह आपके स्टूडियो को मैं फिर आऊँगा, इसका बयान मैं जब दूंगा।
अच्छा। राइट। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फिलहाल gohash स्टूडियो के अंदर KRISHNA REDDY जी मेरे साथ हैं। एक जैसा डेवलपमेंट की आप बात करें तो शॉर्ट में बताना चाह रहा हूँ, आप हमने दो तीन वीडियोस कवर किए जहाँ पर जो रोड डेवलपमेंट की जा रही थी आपकी वार्ड में, उस रोड जो है अप टू the quality नहीं रहने की वजह से आपने काम रुकाया। दो पॉजिटिव चीज़, फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन कि आप एक डेवलपमेंट लाइन्स पे आप सोच रहे हैं। नेगेटिव बात इस तरह की भी बाहर आ रही है कि आपके पार्टी के कार्यकर्ता या आपके पार्टी के लोगों को काम नहीं मिलने की वजह से आप रुका रहे हैं, दूसरे पार्टी के लोग रह रहे हैं, ऐसा भी बात चल रही है। तो I want clarification on that.
देखो, अभी मेरे वार्ड में जो रोड के काम चल रहे थे, मैं जाके ऑब्जेक्शन किया था क्वालिटी के हद तक मैं वो लोगों को डिस क्वालिटी काम पूछा।
राइट।
वो ऑलरेडी बिफोर कॉरपोरेशन इलेक्शन वो क्या है टेंडर हो चुका था। ये एमएलए के फंड में जो टेंडर हुआ है ये बिफोर कॉरपोरेशन इलेक्शन हो, हो गया था। तो उस, उसके बाद आफ्टर इलेक्शन के बाद ये लोग काम स्टार्ट किए थे। जब कॉरपोरेटर वो एरिया में आ गया था, हम लोग वहाँ पे मौजूद थे वो एरिया में कॉरपोरेटर बोल के आवाम वहाँ से हमको जीता है।
हम्म। हम्म।
आवाम के बीच हम लोग गए, वोट मांगे, आवाम आज हमको वोट दिए। आवाम के डेवलपमेंट के लिए, वार्ड डेवलपमेंट के लिए हम लोगों का इंटेंशन है। आज भी कुछ भी नया काम हो रहा है तो मैं आवाम के लिए वार्ड में जो भी क्वालिटी काम होना वो क्वालिटी काम लूँगा। मैं क्वालिटी के लिए मैं ग-, जाके काम रोका था, उसके बाद क्वालिटी इम्प्रूवमेंट किए।
हम्म। ओके।
मैं कमिश्नर साहब से मिला था और ए डबल ई, ये, ये डबल ए साहब से, पाटिल साहब से, उनसे सबसे मिला। मिल के उस टाइम पे मैं क्वालिटी काम लेके आज मेरे वार्ड में शानदार रोड बने हैं, क्वालिटी काम भी हो चुका है।
यानी कि पार्टी का रहना तो या ना रहना तो आपका काम है कि आप बिल्कुल बिल्कुल न्यूट्रल की तरह काम करे देंगे।
देखो, gulbarga में तो इतिहासी तारीख है, जो कॉन्ट्रैक्टर है ये पॉलिटिकली ये कॉन्ट्रैक्टर्स बोल सकते हैं, तो वो लोगों का दरबार चल रहा है आज के डेट में भी।
हम्म। अच्छा।
आ, हमारे पार्टी के कोई लीडर यहाँ पे गुत्तेदारी नहीं कर रहा। आज यहाँ पे हुकूमत, यहाँ के एमएलए जो भी है, उनके साथीदार, उनके कॉरपोरेटर्स, उनके एक्स मेयर्स जो भी लोग हैं, वो लोग यहाँ पे गुत्तेदारी कर रहे हैं, आवाम के बीच जाके काम कर रहे हैं। हम लोगों का हमारा डिमांड यही था, क्वालिटी काम चाहिए, वो लोग क्वालिटी हमको चेंज करके काम दिए हैं बोल के मैं बोलना चाहता हूँ।
ओके। तो आखिर में एक और चीज़ मैं आपको एक फोकस करना चाह रहा हूँ कि आप तो ये फ़िलहाल जो है माता जी तो corporate रह चुके हैं और काफ़ी आप सोशली वर्क करते आ रहे हैं। एक और चीज़ ये सुनने में आ रही है कि जो साउथ में है वहाँ पर भी बहुत सारा काम बाकी है और हमने ये भी सुना कि बहुत सारे लोग आपको अप्रोच कर रहे हैं साउथ के लिए, वहाँ पर भी एक लीडर की ज़रूरत है, जो वहाँ पर डेवलपमेंट का जो काम चल रहा है, इस तरह की खबर आ रही है। तो क्या साउथ कॉन्स्टिट्यूंसी में क्या लगता है आपको कहीं ना कहीं JDS के लिए एक स्पेस बाकी है, वहाँ से क्या एक JDS का लीडर बाहर आ सकता है और जो डेवलपमेंट लाइन्स माइनॉरिटी और जो है दूसरे सबको लेकर चले, ऐसा क्या लगता है आपको, ऐसे कोई स्पेस है वहाँ पे?
देखो, जब 2010 में जो बाई इलेक्शन हुआ था उस टाइम पे वहाँ पे हमारे पार्टी से कैंडिडेट जीते थे बाई इलेक्शन में।
राइट।
2013 में नमोशी साहब को हम लोग कैंडिडेट किए थे, वहाँ पे सेकंड प्लेस पे नमोशी साहब थे।
हम्म। हम्म।
2018 में मैं भी उधर एस्पिरेंट था, मैं भी टिकट पूछा था। उस टाइम पे हाईकमांड जो है बसवराज दिग्गावी साहब को टिकट दिए हैं।
ओके।
तो हम लोगों का पार्टी से जुड़ा हुआ है, हाईकमांड से भी हम लोगों का अच्छे ताल्लुक रहने से हम लोग दिल बड़ा करें। बसवराज दिग्गावी साहब का कहीं ना कहीं हार हो चुका है। वहाँ पे साउथ के अंदर जो है आज हमारे माइनॉरिटी वोट्स है, जो बैकवर्ड क्लास के लोग हैं और जो एजुकेटेड जो नौजवान है, आज मैं देख रहा हूँ आज कहीं ना कहीं वो लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट और जॉब के लिए बहुत परेशान है। मेरा पहला मुद्दा है वहाँ पे अगर मैं जाऊँगा, आवाम के बीच जाऊँगा, लोगों के बीच जाऊँगा, जो घर के जो नौजवान बेटा है वो बेटे के लिए मैं एक काम के लिए उनको एक रास्ता बनाने के लिए मैं आवाम के बीच जाऊंगा, वो उनसे वोट मांगूंगा और आने वाले दिनों में पार्टी के लिए मैं वोट मांगूंगा और मेरे हाईकमांड फैसला करेगा वहाँ का कौन कैंडिडेट बनेगा। मैं एस्पिरेंट हूँ, मैं पार्टी के लिए टिकट पूछ रहा हूँ। अभी मैं काम स्टार्ट किया हूँ, बूथ लेवल काम स्टार्ट किया हूँ, आवाम के बीच जा रहा हूँ, आवाम मेरे को रिस्पॉन्स कर रहे हैं, welcome कर रहे हैं। वहाँ पे कहीं ना कहीं हम लोगों के एक बहुत बड़ा ताकत दिख रहा है कि यहाँ पे JDS का वोट बैंक है, वहाँ पे एक लीडर का ज़रूरत है बोल के मैं बोलना चाहता हूँ।
यानी कि कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि वहाँ पर भी बहुत बिग शॉट्स हैं, चाहे मैं नाम तो लेना चाहे कांग्रेस ने तो बीजेपी ने, तो क्या लगता है कि आपको दो जनों के बीच में जो है एक JDS की एक स्पेस बन रही, क्या लगता है लोगों का सपोर्ट मिलेगा आपको वहाँ पे?
इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा। अभी हमारे सामने जो कैंडिडेट रहेंगे वो बड़े-बड़े कैंडिडेट्स हैं, ख़ानदानी सियासती कैंडिडेट्स हैं, ख़ानदानी पैसे वाले कैंडिडेट हैं।
राइट।
अगर मेरे को कंपेयर किए तो मेरे पिताजी का आज भी होटल है। मैं एक बहुत गरीबी फैमिली से आया सा हूँ ये पोजीशन में। मेरे माँ बाप कोई एमएलए नहीं थे। मैं पार्टी में चौदह साल से काम कर रहा हूँ। आज मेरा थर्टी फोर उम्र है। मैं पार्टी के लिए मेहनत करूँगा। आज मेरा हाईकमांड मेरा बैकबोन है और हमारे पार्टी का एक सिद्धांत है, सेकुलर पार्टी, सेकुलर माइंड हम लोग बनाए और हमारे पास जात पात कोई हमारे दिल में भी नहीं, हमारे माइंड में भी नहीं है। आवाम के बीच जाऊँगा, पार्टी के लिए खिदमत करूँगा। आने वाले दिनों में भले मेरे सामने कोई भी कैंडिडेट रहने दो, मैं उनके सामने ठहर के मैं इलेक्शन लड़ूंगा अगर मेरे को हाईकमांड अगर मौका देती तो।
राइट, तो जैसे कि सुना है कि एक इम्पोर्टेंट बात लास्ट में आ रही है कि हाई कमांड JDS की अगर फेवर में आती है तो KRISHNA REDDY जो एक एस्पिरेंट है साउथ के, वो इलेक्शन लड़ेंगे और लोगों का सपोर्ट और JDS की जो स्पेस बनी है साउथ के अंदर उस पर भी काम होगा। तो हमने ओवरऑल जो है KRISHNA REDDY से बहुत सारी बातें किए कॉरपोरेशन इलेक्शन को चलते हुए, मेयर बॉडी को चलते हुए, हाई कोर्ट के बारे में, और ओवरऑल हमने देखा KRISHNA REDDY जी काफ़ी अच्छा काम करते आए हैं। We wish you all the very best आने वाले वक्त के लिए। gohash की एंटायर टीम आपको काफ़ी कॉन्ग्रेचुलेट करती है और आपसे यही उम्मीद लगाए रखती है कि आप लोगों के बीच काम करते रहें और न्यूट्रल रहते हुए जितने भी डेवलपमेंट के वर्क्स हैं आप करते रहें। तो हमारे आखिर में हमारे ऑडियंस के लिए क्या कहना चाहेंगे?
मैं ऑडियंस के लिए ये कहना चाहता हूँ, आज gohash जो ताहिर भाई आज मेरे को उनके स्टूडियो पे बुलाए, मेरे को बहुत खुशी हो गया है। आज मेरे को एक मौका दिया आवाम के बीच बात करने के लिए और कॉरपोरेशन को लेके, मसले जो भी डेवलपमेंट को लेके। और आने वाले दिनों में जो व्यूवर्स आपके चैनल के हैं, मैं ये लोगों को यही कहना चाहता हूँ, कुछ नया चेंजेस करेंगे, gulbarga के सिटी को लेके डेवलपमेंट करेंगे। आने वाले दिनों में साउथ में कुछ नया इतिहास रिकॉर्ड करेंगे बोल के मैं बोलना चाहता हूँ। मेरे माँ और बहनों को भी मैं मैसेज देना चाहता हूँ, मैं उनके लिए खिदमत करूँगा और आवाम के बीच जाऊँगा। आज जो वार्ड 16 में जो मैं खिदमत कर रहा हूँ, मेरे माँ वहाँ पे corporate है, वही खिदमत वो साउथ में रहेगा। आने वाले दिनों में मैं वार्ड वार्ड साउथ में विज़िट करूँगा, जो भी आवाम वहाँ पे परेशान है उनके लिए मैं खिदमत करूँगा बोल के मैं बोलना चाहता हूँ। और पूरे लोगों के मेरे को आशीर्वाद के साथ, दुआएं के साथ आप लोग ये चैनल को व्यूज़ करिए, ये चैनल को जितना हो सका फॉरवर्ड करो, ये भाई आपके साथ में ठहरेगा बोल के मैं बोलना चाहता हूँ।
Right, sir. That's really wonderful. Thank you so much for watching gohash dot in. This is your host Tahir Abbas signing off. Thank you so much. This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Hospital, KBN University, Surat Khazana, Shine Group of Institutions, Chulbu Furniture, and by SR Continental Hotel.